ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः। ग्रहण से जुड़ी छोटी मोटी वीडियो आप देख ही रहे होंगे, बड़ी वीडियोस भी आप देख रहे होंगे, तो नया ऐसा कुछ नहीं है जो आपको नहीं पता हो, जैसे कि टाइम, जैसे कि किस राशि पर क्या असर होगा वगैरह वगैरह। अभी जो आप देखेंगे ये जानकारी बिल्कुल Exclusive है। तीन पॉइंट्स में बताऊंगी Exclusive जानकारी। ये रही Exclusive जानकारी नंबर वन। ये ग्रहण मृगशिरा नक्षत्र में लग रहा है। मृगशिरा नक्षत्र क्यों खास है इस ग्रहण में? क्योंकि क्रिएटिविटी, इंटेलेक्चुअलिटी, इंटेलिजेंस वगैरह के लिए रिस्पॉन्सिबल मृगशिरा है। बुध की भी स्पेशलिटी इन चीजों से ही जुड़ी हुई है कि हम इंसानों की प्रोटेक्शन के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है हमारी इंटेलिजेंस, हमारी बुद्धि। तो इंटेलिजेंस का जिक्र क्यों हो रहा है? क्योंकि ये ग्रहण लग रहा है हमारे इंटेलिजेंस पे, ये ग्रहण लग रहा है हमारी इंटेलेक्चुअलिटी पे, ये ग्रहण लग रहा है हमारी बुद्धिजीविता पर। कैसे सोचेंगे आपकी ग्रहण तो सूर्य या चंद्र को लगता है और बुद्धिमत्ता के लिए सूर्य या चंद्र दोनों में से कोई कारक होते नहीं हैं, तो फिर ये कैसे होगा? तो ग्रहण सिर्फ सूर्य पर नहीं लग रहा, सूर्य जिस भाव में है इस भाव में बुध भी है। ठीक वैसे ही जैसे 26 दिसंबर 2019 को जब ग्रहण लगा था तो छह ग्रह एक ही भाव में थे, वैसे इस बार चार ग्रह एक ही भाव में रहेंगे। और ये चार कौन-कौन से ग्रह हैं? तो सूर्य है, चंद्रमा है, मिथुन है और इन सबको ग्रहण लगाने वाला राहु। और ये सारे कहाँ रहेंगे? मिथुन राशि में, नक्षत्र मृगशिरा होगी। इसका मतलब है कि इस इंडस्ट्री से जुड़े लोग, यानी कि जो क्रिएटिव हैं या फिर जो इंटेलेक्चुअल हैं, जो इंटेलिजेंट हैं, ऐसे लोगों को ये ग्रहण ज्यादा अफेक्ट करेगा। दो तरह से अफेक्ट करने वाला है ये ग्रहण। पहला, इंटेलिजेंस प्रभावित होगी आपकी और इस वजह से आप गलत डिसीजंस लेंगे। हो सकता है कि कभी आप ओवर एंथुजियास्टिक हो जाएं, कभी हो सकता है कि आप बहुत हताश निराश हो जाएं और ऐसी मनस्थिति में आप डिसीजंस लेंगे तो वो गलत होंगे। और दूसरा, आपकी सेहत पर असर करेगा और वो भी ऐसा वैसा नहीं, बुरा असर करेगा। खासतौर से बड़ी नामचीन हस्तियां जिनके नाम के आगे हम माननीय, पूजनीय वगैरह लगाते हैं, ऐसी हस्तियां, उनमें भी खास तौर से महिलाएं, कुदरत बेरहम हो सकती है इन लोगों पर। अगर आप वराहमिहिर को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ग्रहण ज्यादातर राजा या राजतुल्य लोगों वगैरह के लिए, सैनिक वगैरह के लिए अच्छा नहीं होता, बुरा होता है। बुरा तो ये इस बार कला विद्वान, जो कलाविद होते हैं उनके लिए भी है, आर्टिस्टों के लिए भी है, क्रिएटिविटी से जुड़े जो भी काम है जैसे लेखन वगैरह उनके लिए भी है, गायन वगैरह उनके लिए भी है। तो ये ऐसी इंडस्ट्री जिनका नाम मैंने अभी गिनाया है, जैसे क्रिएटिव इंडस्ट्री वगैरह वगैरह, तो इस इंडस्ट्री से जुड़े लोग जो जमुना तट पर रहते हैं या गंगा तट पर रहते हैं या सोन नदी के तट पर रहते हैं या पूर्वी समंदर चले जाइए, इधर उड़ीसा, वेस्ट बंगाल का जो जोन है उस तरफ रहते हैं या वहाँ के मूल हैं, मूल निवासी हैं और कहीं और भी काम कर रहे हो इन इंडस्ट्रीज में, उनके लिए खासा खतरनाक साबित हो सकता है ये ग्रह। अब आ जाइए Exclusive जानकारी नंबर टू पर, और ये क्या है? ये कोरोना है, कोरोना वायरस। क्या विकराल रूप और लेने वाला है? क्या इसका पीक अभी आना बाकी है या इसका पीक पार हो चुका है या अभी पीक चल रहा है? कई जानकार आपने पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा कि मान रहे हैं कि पिछले ग्रहण से शुरू हुई ये आपदा है तो इस ग्रहण में ये समाप्त हो जाएगी। अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक बात याद रखिए यहाँ पर कि ये ग्रहण अकेला नहीं है मेरे दोस्त। पहला ग्रहण हो चुका है, दूसरा अभी सूर्य ग्रहण है और तीसरा फिर से चंद्र ग्रहण होगा। मतलब कि तीस दिनों के अंदर तीन ग्रहण की श्रृंखला यानी कि सीरीज। और जब ये इकट्ठे हो रहे हैं तो क्या होगा? मारक क्षमता बढ़ जाती है ऐसे में ग्रहण की। तो सवाल अब भी वही है कि क्या कोरोना की आपदा समाप्त हो जाएगी? तो जवाब बहुत सटीक आपको इसलिए नहीं लगेगा अभी, क्योंकि राहु दरअसल वायरस का कारक होता है और राहु को कंट्रोल करने की पावर जिसमें है वो है बुध। यानी कि राहु का अगर काट किसी में है तो वो है बुध में, लेकिन बुध खुद ग्रहण की चपेट में आ रहे हैं, तो फिर वायरस को कंट्रोल कैसे किया जा सकेगा? कौन करेगा कंट्रोल? इस बीच राहत भरी खबर यह है कि ये ग्रहण चिकित्सकों के लिए अच्छे फल लाएगा, रिसर्चर्स के लिए अच्छे फल लाएगा। मतलब वैक्सीन वगैरह के मामले में हम तेजी देखेंगे और कुछ ठोस नतीजे निकलकर हमारे पास आएंगे। और ये कब होगा? ये होगा जब बुध पहुंच जाएंगे अपनी उच्च राशि में, यानी कि कन्या में। जब ये आ जाएंगे कन्या राशि में, सितंबर दो की तारीख होगी ये, जब बुध अपनी उच्च राशि कन्या में आ जाएंगे और राहु के काट के तौर पर काम करेंगे, यानी कि वायरस को कंट्रोल करेंगे। इसके बाद राहु का भी राशि परिवर्तन हो जाएगा तेईस सितंबर को, तो चीजें फिर संभलती हुई दिखने लगेंगी कि अब चीजें संभल जाएंगी, इस ऐसा भरोसा जागने लगेगा। लेकिन फिर दिसंबर में ग्रहण है और ये ग्रहण पूर्ण सूर्य ग्रहण है, तो इसके भी असर दिखेंगे। अब Exclusive जानकारी नंबर तीन, तो ये जानकारी क्या है? ये जानकारी है आपकी राशि वाले ग्रहण के बाद क्या करें जिससे ग्रहण का दुष्प्रभाव इन पर ना पड़े या कम पड़े।
तो छह महीनों तक इस ग्रहण का असर रहने वाला है और उनके लिए तो कोई जवाब ही नहीं जो कहते हैं कि ग्रहण ग्रहण का कोई असर नहीं होता। यूवी रेज आप पर असर कर सकती हैं, इंफ्रारेड आप पर असर कर सकती हैं, लेकिन ग्रहण के रेज आप पर असर नहीं करेंगे। अगर आप ये सोचते हैं तो आप बहुत बड़ी गलती करते हैं। ख्याल रखिए अपना। नमस्कार।